हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात सभी विद्यार्थियों को नमस्कार, सभी का स्वागत है आज के हमारे इस सेशन में। और हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं आपके DSSSB में आपके सेक्शन ऑफिसर Horticulture के अंतर्गत कुछ फ्लोरिकल्चर वाला पार्ट। तो utkarsh classes के इस सबसे बड़े डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपके अपने Utkarsh Agriculture Classes के इस यूट्यूब चैनल पर सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। किसी कारणवश जिसको कह सकते हैं आज ये क्लास हम लाइव नहीं ले पा रहे हैं आपके साथ, तो आपको दिख रहा होगा कि ये प्रीमियम जिसको कह सकते हैं प्रीमियर जो है ये क्लास है। आज हमारी एक कोई विशेष क्लास जिसको कह सकते हैं utkarsh के agriculture के जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ ऐप में लाइव थी, तो इसलिए हमने ये क्लास आपको, ताकि आप लोगों की कनेक्टिविटी नहीं टूटे, आप लोगों को लगातार ये क्लास मिलती रहे, इसलिए ये आपको प्रीमियर रूप में ये क्लास दी जा रही है। तो आइएगा आज के इस सेशन में हम जिसको कह सकते हैं आपके कुछ फ्लोरिकल्चर के क्वेश्चंस देख लेते हैं। अंतिम क्लास में आपके कुछ क्वेश्चंस रह गए थे, तो सबसे पहले हम उन पर बात कर ले और फिर आज के कुछ नए क्वेश्चंस भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिखिएगा, ग्रीष्मकालीन एक वर्षीय फूल वाले पौधों के बीजों की बुआई का उचित समय कौन सा है? Which is the appropriate time for sowing seeds of summer annual flowering plants. देखिएगा राजस्थान में अभी हाल ही में एक एग्जाम होने वाला 4 फरवरी को कृषि पर्यवेक्षक का, उसमें पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सा एक वर्षीय ग्रीष्मकालीन फ्लावर है, क्योंकि फ्लावर्स को हम बेसिकली गर्मियों में, आपके वर्षा ऋतु में और सर्दियों के हिसाब से हम देख लेते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना, ग्रीष्मकालीन अगर आपसे पूछा जाए ना ग्रीष्मकालीन, तो मैं याद करवा देता हूं कि ग्रीष्मकालीन पुष्प कौन से हैं। तो देखिएगा ग्रीष्मकालीन पुष्पों में जी सी जी पी। अपन कई बार कहते हैं ना कि भाई कहीं ज्ञान पेल है, कई बार कहते हैं ना, कई बार बहुत ज्यादा ज्ञान देते हैं, अपन मारवाड़ी में कहते हैं भाई मन का ही ज्ञान पेल है। अब ये ज्ञान आपके यहां पर क्या आएगा देखना यहां पर, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, ये ट्रिक जिसको कह सकते हैं आप लिख सकते हो, ज्ञानचंद, ज्ञानचंद, इनको छोड़ देना, ज्ञानचंद क्यों ज्ञान पेले, भाई ज्ञानचंद क्यों ज्ञान पेले, हम ही गणे होशियार है। अरे भाई होशियार हो तो काम आएगा ना। देखो G for Gyanchand, C for Chand, क्यों इसको छोड़ दो। यहां देखो फिर जी और फिर पी, तो जी सी और जी पी यानी कि ज्ञानचंद क्यों ज्ञान पेले। तो आ जाओ यहां पर क्या है जी का, अगर देखेंगे तो जी फॉर जीनिया, ध्यान रखना जी फॉर जीनिया, ठीक है, सी फॉर कोचिया। भाई देखो जी का जीनिया, सी का कोचिया और ज्ञान, यहां देखो क्या आएगा फिर आपके गैलार्डिया और P for portulaca, P for portulaca. तो देखिएगा ये ज्ञानचंद का जो ज्ञान पेलने वाला तरीका था ना, ये आपके यहां काम कर देगा आपका। जीनिया, कोचिया, गैलार्डिया और पोर्चुलिका, सर चार ही है तो भाई आपके क्लास इलेवेंथ एनसीईआरटी की बुक में ये चार ही लिखे हुए हैं और जहां तक उम्मीद और विश्वास और यकीन है तो आपके ये काम हो जाएगा। और ये ऐसे फ्लावर है चारों जो आपके जैसे इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखना डीएसएसबी में भी तो पूछे जाने की पूरी संभावना है कि कौन से ग्रीष्मकालीन फूल है। तो ध्यान रखना जीनिया, कोचिया, गैलार्डिया, पोर्चुलिका, यानी कि जीसी ज्ञानचंद, जीपी ज्ञान पेले। तो ये ध्यान रखना है आपको। ज्ञानचंद क्यों ज्ञान पेले, तो G for Zinnia, C for Kochia, G for Gaillardia और पी फॉर पोर्चुलिका, ये ध्यान रखना। ये तो बात हो गई इसकी। अब क्या कह रहा है कि अगर ग्रीष्मकालीन फ्लावर्स है तो उनकी बुआई का उचित समय, बुआई का मतलब नर्सरी तैयार करनी पड़ेगी आपको अगस्त सितंबर में, दिसंबर जनवरी में, अप्रैल मई में, जनवरी मार्च में। अब देखो अगस्त और सितंबर में तो आप कर नहीं सकते, क्यों? क्योंकि अगस्त सितंबर तो आपको इसको कह सकते हैं, फिर आपके सामने सर्दियां हैं तो सर्दियों की रह जाएगी ये तो, क्योंकि इनकी फूलों की आपको पता है कि फूल जो होते हैं उनकी नर्सरी कितने दिनों में तैयार हो जाती है। इनकी नर्सरी आपके इन जनरली तीन से लास्ट चार सप्ताह तक, वैसे बेसिकली तीन सप्ताह में चार हो जाती है, बीस पच्चीस बीस पच्चीस दिन में। तो आपके अगस्त में तैयार करोगे तो सितंबर में लगानी पड़ेगी, अक्टूबर नवंबर दिसंबर तो ये तो फ्लावरिंग का टाइम है आपके। इस समय देख रहे होंगे आपके जैसे डहेलिया वगैरह में आपके फूल खूब फूल आ रहे हैं, ठीक है। दिसंबर जनवरी, अब अगर आप दिसंबर में लगाएंगे जनवरी में लगाएंगे तो देखिएगा जब गर्मियों की बात आती है तो ये प्योर गर्मियों में आपको दिखाई, अप्रैल मई ये तो सीजन खत्म हो गई गर्मियों की, तो जनवरी मार्च आपका यहां नहीं, दिसंबर और जनवरी में इसके सीड्स को हम लगा सकते हैं, ये ध्यान रखना। दिसंबर में नर्सरी तैयार करोगे, जनवरी में ट्रांसप्लांट कर देना, जनवरी में लगाओगे फरवरी में ट्रांसप्लांट कर देना, फिर मार्च अप्रैल मई में आपके ये खूब फ्लावर्स आपको दिखाई देंगे, ठीक है। तो ये ज्ञानचंद का ज्ञान जो है आपको पूरा ध्यान रखना, ये चार फ्लावर्स आपको याद करने हैं। देखिएगा गेंदा, गेंदे की प्रति हेक्टेयर बीज दर कितनी रखी जाती है और ये नर्सरी में काम में आती है आपके। What is the per hectare seed rate of marigold? डेढ़ के जी, दो के जी, ढाई के जी या तीन के जी? तो आप सभी को पता है कि हम गेंदे के लिए क्या करते हैं, गेंदे के लिए जिसको कह सकते हैं एक से लेकर के डेढ़ के जी जिसको कह सकते हैं हम सीड की हमें क्या करते हैं, आवश्यकता होती है, ये सीड हम रखते हैं, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो यहां पर क्या है इसका राइट आंसर आपका 1.5 जिसको कह सकते हैं आपका इसका राइट आंसर है, ये ध्यान रखना ए, ठीक है। अगला देखो, निम्नलिखित कथनों को पढ़ें और असत्य कथन का चयन करें। Read the following statements and choose the false statement. African गेंदे के फूलों में कैरोटिनॉइड्स पाया जाता है, बिल्कुल अफ्रीकन गेंदे में कैरोटिनॉइड्स पाया भी जाता है, एक्सिस जेंथोफिल और आपके जियाजेंथिन, ठीक है। कौन सा कैरोटिनॉइड्स है तो देखिएगा जेंथोफिल, जेंथोफिल दिखाई देता है और जियाजेंथिन, ठीक है, जिया जेंथिन, तो जेंथोफिल और जियाजेंथिन और कई बार ल्यूटीन, ठीक है, ये इसका है पर्टिकुलर मामला। तो ये अफ्रीकन गेंदे के फूलों में कैरोटिनॉइड्स जेंथोफिल और जियाजेंथिन की मात्रा अधिक पाए जाने के कारण इस अफ्रीकन गेंदे की जो पेटल्स होती है, जो पंखुड़ियां होती है, इन पंखुड़ियों का कहां प्रयोग किया जाता है, इनका प्रयोग किया जाता है, ठीक है, मुर्गियों के दाने में, ठीक है। तो यह हमें ध्यान रखना है आपको। फ्रेंच गेंदा द्विगुणित एवं अफ्रीकन गेंदा चतुर्गुणित होता है। French marigold is diploid and African आपके क्या है, जिसको कह सकते हैं टेट्राप्लोइड। टेगेटस माइनेटा गेंदे की एक जंगली प्रजाति है जिसका उपयोग परफ्यूम में किया जाता है। गेंदा पुष्प बाजार में गुलाब के उपरांत सर्वाधिक बिकने वाला पुष्प है। बिल्कुल एक चीज ध्यान रखना, अगर कट फ्लावर में सबसे ज्यादा अगर बात करें या ओवरऑल आपसे ये पूछ लिया जाए कि चाहे भारत में चाहे विश्व में सबसे ज्यादा बिकने वाला आपका फ्लावर कौन सा है, तो आपके गुलाब। कट फ्लावर में पूछ ले तो गुलाब, लेकिन दूसरी तरफ आपको यह ध्यान रखना होगा कि अगर जब हम बात करते हैं आपके किसकी, लूज फ्लावर की, तो लूज फ्लावर में सबसे ज्यादा बिकने वाले फूलों में गेंदा मेरीगोल्ड, और ओवरऑल फूलों में देखें तो मेरीगोल्ड आपको दिखाई देगा, ये ध्यान रखना। तो ये तो सही है, एक भी सही है और चार भी सही है और तीन भी सही, लेकिन फ्रेंच गेंदा यहां देखो द्विगुणित मामला यहां पर है, तो ये कैसा होता है, टेट्राप्लोइड, यहां पर अफ्रीकन में डिप्लोइड। थोड़ा सा उल्टा आपके शब्द लिखे हुए हैं, ये ध्यान रखना आपको। ये तो आपके इधर और जिसको कह सकते हैं द्विगुणित तो यहां होना चाहिए था और ये यहां होना चाहिए। तो आपके कौन सा कथन असत्य है, इस प्रकार के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस utkarsh के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हम आपको लगातार करवा रहे हो, खूब करवा रहे हैं, तो आप इनका जरूर ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो यहां पर क्या है, केवल जिसको कह सकते हैं हमारा क्या है, दो जो है वो असत्य, बाकी स्टेटमेंट्स हमारे ठीक है। अफ्रीकन गेंदे के फूलों में कैरोटिनॉइड्स पाए जाते हैं। फ्रेंच गेंदा जिसको कह सकते हैं द्विगुणित, और अफ्रीकन गेंदा चतुर्गुणित नहीं होता, उल्टा है फ्रेंच गेंदा आपके चतुर्गुणित और द्विगुणित में अफ्रीकन है। टेगेटस माइनेटा एक जंगली प्रजाति है जिसका उपयोग परफ्यूम में किया जाता है, और गेंदा जिसको कह सकते हैं, आपको पता है कि अफ्रीकन गेंदे में <clears throat> अगर वाष्पशील तेल की बात कर ले, ठीक है, अफ्रीकन गेंदे में, ठीक है, अगर अफ्रीकन गेंदे में अगर हम वाष्पशील तेल की बात कर ले, अफ्रीकन गेंदे में वाष्पशील तेल की अगर बात कर लें तो अफ्रीकन गेंदे में वाष्पशील तेल की मात्रा कितनी होती है, तो ये ध्यान रखना 0.2 से लेकर के 0.5 तक आपको माननी है। और फ्रेंच गेंदे में अगर आपसे पूछ लिया जाए तो इसको यहीं से खत्म कर देना, जहां से ये खत्म हुआ वहीं से 0.5 से लेकर के डेढ़ परसेंट, ठीक है, तो ये ध्यान रखना आपको, ये कितना है, डेढ़ परसेंट, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। तो यहां पर पूछ लिया जाए कि अफ्रीकन गेंदे में एसेंशियल ऑयल 0.2 से 0.5, <coughs> फ्रेंच गेंदे में 0.5 से 1.5, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो चलिए अगले सवाल पर आइएगा। <coughs> सवाल जो आपके स्क्रीन पर आपको नजर आएगा वो ये है, लिखिएगा, गुलाब की खेती के लिए, गुलाब की खेती के लिए अनुकूल रात्रि तापमान कितना होना चाहिए? What should be the favourable night temperature for rose cultivation. Rose के लिए अगर पूछ लिया जाए गुलाब के लिए, तो ये ध्यान रखना, गुलाब वैसे तो एक हार्ड क्लाइमेट का है, नॉर्थ से लेकर के साउथ, ईस्ट से लेकर के वेस्ट, सभी प्रकार की जलवायु में इसे आसानी से उगाया जा सकता है। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए, पूछा जाए तो गुलाब किस प्रकार की जलवायु का है, तो ये ध्यान रखिएगा गुलाब शीतोष्ण जलवायु का फ्लावर है, आपके ये ध्यान रखना, ठीक है, ठीक है, शीतोष्ण जलवायु। तो आपको टेम्परेचर पूछा 10 डिग्री सेल्सियस, साढ़े पंद्रह, साढ़े बाईस, साढ़े छब्बीस, कितना है? साढ़े पंद्रह डिग्री सेल्सियस, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, साढ़े पंद्रह, तो 20 का क्या है राइट आंसर है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आइएगा अगला सवाल, इस टेम्परेचर पर फ्लावर्स का डेवलपमेंट अच्छा होता है, लिखिएगा, नेमेटोड्स प्रभावित मृदाओं में किस फसल की खेती की सिफारिश की जाती है, पुष्प के रूप में विशेष रूप से देखा जाए तो।
Which crop is recommended for cultivation in nematode infested soils या इन्फेक्टेड सॉइल्स, ठीक है, इन्फेक्टेड सॉइल्स। ग्लेडियोलस, गुलदाउदी, रोज और मैरीगोल्ड। तो देखिएगा नेमेटोड्स को कंट्रोल करने के लिए और विशिष्ट रूप से अगर आप देखेंगे तो सोलेनेसी जो फैमिली होती है, सोलेनेसी फैमिली में प्रमुख समस्या ये होता है कि उनमें नेमेटोड्स का अटैक होता है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। किसमें? सोलेनेसी में क्या होता है, सूत्रकृमि नेमेटोड का प्रभाव होता है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। अब यहां पर इसको कंट्रोल करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो ध्यान रखना गेंदे का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, मैरीगोल्ड का, ठीक है। तो यहां पर डी क्या है, इसका राइट आंसर है, ठीक है भाई। तो यहां पर क्या है, डी इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो चलते हैं आगे, डी इसका सही आंसर है। अगला देखो, ये हमारे पिछले जो कल के सेशन में रह गए थे उसके क्वेश्चंस थे और ये आज के कुछ क्वेश्चंस हैं। तो ऑर्किड अनुसंधान, ऑर्किड अनुसंधान एवं विकास केंद्र कहां पर स्थित है? Where is the orchid research and development centre is located? देखिएगा राष्ट्रीय ऑर्किड अगर संस्थान पूछ ले, नेशनल ऑर्किड रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, आपसे अगर ये पूछ लिया जाए, पूछ लिया जाए कि राष्ट्रीय ऑर्किड अनुसंधान, ठीक है, तो आप क्या बताओगे? तो आप कहोगे कि साहब गंगटोक सिक्किम में, गंगटोक सिक्किम में। अब यहां पर क्या पूछ रहा है, ये पूछ रहा है कि ऑर्किड अनुसंधान एवं विकास केंद्र कहां पर स्थित है? तो देखिएगा where is the orchid research and development centre located? Arunachal Pradesh, Bengaluru, Lucknow या श्रीनगर। श्रीनगर में अगर आप देखोगे तो इंडियन आपके central institute of temperate horticulture. कभी ये पूछ लिया जाए कि केंद्रीय शीतोष्ण बागवानी संस्थान कहां स्थित है, तो श्रीनगर। लेकिन इसकी स्थापना जब हुई तब कहां हुई थी? लखनऊ में हुई थी, ध्यान रखना आपको।
लखनऊ में एक तो यहां पर Central Institute of Medicinal and Aromatic Plants है लखनऊ में, यही लखनऊ में Central Institute of Sub Tropical Horticulture, या कई बार इसे सी I S H भी लिख देते हैं, ध्यान रखना आपको। फिर बेंगलुरु, तो बेंगलुरु में क्या है आपका I I H R, Indian Institute of Horticulture Research, I I I H R, ठीक है, डबल I H R. तो यहां पर क्या है राइट आंसर? अरुणाचल प्रदेश इसका सही आंसर है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। क्या है? <clears throat> अरुणाचल प्रदेश इसका सही आंसर है, तो ए इसका राइट आंसर है। अगला देखो, ठीक है भाई, चले आगे। अगला देखो, निम्नलिखित में से गमलों में लगाने हेतु उपयुक्त गुलाब की प्रजाति है। Which of the following is the species of rose suitable for planting in pots. गमलों में हम जो गुलाब लगाते हैं उसके लिए आपके पास कौन सी, जिसको कह सकते हैं आपके ये है, ये आपको देख करके बताना है, ठीक है। लता गुलाब, इसे रोज क्रीपर जिसको कह सकते हैं आपके, फ्लोरीबंडा गुलाब, हाइब्रिड टी और मिनिएचर गुलाब। तो गुलाब की सबसे ज्यादा यूज होने वाली में कौन सी आती है? Hybrid tea. लेकिन आपसे पूछा गमलों में, तो गमलों में लगाए जाते हैं छोटे गुलाब, तो जिनमें छोटे फूल आते हैं उनको कहते हैं बेबी रोज, ठीक है, आपने देखा होगा, तो उसे कहते हैं बेबी रोज, ठीक है। इसे मिनिएचर, ठीक है, तो आपने सुना होगा रोजा मोस्चाटा, ठीक है, बेबी गुलाब, मिनिएचर गुलाब, ठीक है। तो छोटे गुलाब में, मिनिएचर गुलाब में हम क्या करते हैं, इनको हम गमलों में जिसको कह सकते हैं आपके उगाया जाता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो ये मिनिएचर गुलाब जिसको कह सकते हैं रोजा मोस्चाटा के रूप में जिसको हम जानते हैं, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो यहां पर क्या है इसका राइट आंसर हमारा डी है, ये ध्यान रखना है आपको। अगला देखो, गेंदे में कौन सा तत्व उत्पन्न करता है, गेंदा कौन सा तत्व उत्पन्न करता है जो सूत्रकृमि के प्रभाव को कम करता है? Which element does marigold produce which reduce the effect of nematodes, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो कौन सा तत्व उत्पन्न करता है जो सूत्रकृमि के प्रभाव को कम करता है? Which element does marigold produce which reduce the effect of nematode? Alpha terthienyl, beta xanthophyll, alpha carotene और बीटा कैरोटीन। देखिएगा बीटा कैरोटीन एक इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है, जब अगर पूछ लिया जाए कि आम में पीला रंग होता है तो ये तो पता है कि कैरोटीन की वजह से होगा, लेकिन पर्टिकुलर अगर देखा जाए तो कैरोटीन का जो प्रिक्यूसर होता है बीटा कैरोटीन, उस बीटा कैरोटीन की वजह से आपको ये देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहां पर क्या है, यहां आपको देखने को मिलेगा आम में पीलापन। यहां अगर देखें अल्फा टर्थिनाइल, ये आपके गेंदे की जो रूट्स होती है, ठीक है, ये रूट्स जो आपको दिखाई देती है, इन रूट्स में क्या दिखाई देता है, इन रूट्स में सेक्रेट होने वाला एक केमिकल अल्फा टर्थिनाइल, इसकी वजह से नेमेटोड्स को कंट्रोल किया जाता है, नेमेटोड्स के प्रभाव को कम किया जाता है, ये ध्यान रखना है हमें। तो यहां पर ए राइट आंसर है। अगला देखो, ग्लेडियोलस की रोपाई के लिए कतार से कतार की दूरी व पौधे से पौधे की दूरी रखी जाती है। For planting gladiolus row to row distance and plant to plant distance is maintained. तो ऐसा क्वेश्चन वैसे पूछा नहीं जाता और शायद ये क्वेश्चन कल भी देख लिया था हमने। पंद्रह इंटू दस, तीस इंटू बीस, साठ इंटू पैंतालीस और पिचहत्तर इंटू पच्चीस, तीस इंटू पंद्रह बढ़िया आंसर है। यहाँ पर तीस इंटू बीस भी आपके दे रखा है, तो ये आपका सही है, इस पर ज्यादा चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। अगर पौधों की संख्या निकलवाए ना तो ये दे देना आपके, ठीक है। तो यहां अगर देखेंगे तो इसको सौ से पहले ही मल्टीपल और कर लो, सौ सौ से मीटर में कन्वर्ट करने के लिए, तो दो चार छह जीरो जाएगी, दो चार छह और इनमें छह का भाग दे दो, छह एकम छह चार जीरो छचंगा छत्तीस, चार जीरो छचंगा छत्तीस, छचंगा छत्तीस, इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, तो एक लाख छियासठ हजार छह सौ छियासठ इसके हिसाब से आपके पौधों की संख्या देखने को मिलती है। अगला देखिएगा, ग्लेडियोलस किस भाषा का एक प्रमुख शब्द है? Gladiolus is a major word या in which language term to of gladiolus? Latin का है, ग्रीक का है, अरबी का है और फ्रेंच का है। देखिएगा ग्लेडियोलस जो शब्द है यह एक लेटिन भाषा के शब्द से बना है और इसका जो अर्थ होता है वो होता है स्वार्ड।
ठीक है, श्वार्ड, श्वार्ड का मतलब होता है तलवार। तो ग्लेडियोलस में अगर उसकी लीफ को देखा जाए, <clears throat> इसकी लीफ को देखा जाए तो लीफ कैसी होती है, तलवार की भांति, तलवार जैसी इसकी लीव्स होती है, ये ध्यान रखना है आपको। तो इसलिए इसे कह देते हैं आपके श्वार्ड लिली। तो नाम भी आपको ध्यान रखना, क्या कह दिया जाता है इसे, श्वार्ड लिली कह देते हैं, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो यहां पर लैटिन लैंग्वेज का ये शब्द है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। ए वर्ड इसका जो ए जो है राइट आंसर इसका, ये ध्यान रखना आपको। अगला देखो, एक हेक्टेयर क्षेत्र में गेंदे की खेती करने के लिए नर्सरी के लिए कितने बीजों की आवश्यकता होती है? तो ये रिपीट हो गया question. How many seeds are required for the nursery to cultivated marigold one hectare? ठीक है, तो यहां पर इस पर चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है, आ गया था क्वेश्चन। बगीचे एवं गमलों में उगाने हेतु गेंदे की सर्वोत्तम किस्म निम्नलिखित में से कौन सी है, आपको ये बताना है। Which of the following is the best variety of marigold for growing is gardens and pots? देखिएगा, पूसा नारंगी, पूसा बसंती, पूसा अर्पिता, पूसा दीप, सारी की सारी कहां से है? ICAR से डेवलप है। और सबसे ज्यादा पूछा जाता है पूसा नारंगी और पूसा बसंती के बारे में। पूसा नारंगी और पूसा बसंती। तो यहां पर अगर देखा जाए तो गमलों में उगाने हेतु गेंदे की सर्वोत्तम किस्म निम्नलिखित में से कौन सी है? तो इनमें से पूसा बसंती, ये ध्यान रखना। और इसमें अगर देखा जाए तो इसमें जेंथोफिल और जिया जेंथोफिल पिगमेंट की मात्रा ज्यादा होती है, ठीक है। तो यहां पर क्या है, <clears throat> बी इसका राइट आंसर है पूसा बसंती, ये ध्यान रखना है आपको। चले अगला देखो, झरने के समान फूलों को सजाने की जापानीज शैली किससे बनाई जाती है? ये वर्ड पूछना चाहिए था कि झरने के समान फूलों को सजाने की जापानी शैली क्या कहलाती है, उसे कहते हैं कैस्केडी, ठीक है, उसे कैस्केडी कहते हैं, ये ध्यान रखना। अब कैस्केडी क्या है, तो ध्यान रखना कैस्केडी गुलदाउदी को झरने के समान, गुलदाउदी को झरने के समान सजाने की विशिष्ट कला। तो यहां पर किसके फूलों को सजाया जाता है? गुलदाउदी। देखने पर ऐसा लगता है कि जिस प्रकार वाटरफॉल से पानी गिरता है उसी प्रकार यहां पर केसकेडी में गुलदाउदी के फ्लावर्स को गिरने की, क्योंकि गुलदाउदी को हम क्या कह देते हैं? नेशन फ्लावर ऑफ जापान, ठीक है, इसे क्या कह देते हैं? इसे जापान का राष्ट्रीय पुष्प कहा जाता है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, जापान का राष्ट्रीय पुष्प कह देते हैं, ये ध्यान रखना। तो सी इसका राइट आंसर है। अगला देखो, एवेन्यू क्या है? सीमांकन एवं सुरक्षा के लिए झाड़ियों का उपयोग, तो इसे तो हम पुष्पी आपके इसको कह सकते हैं हेज कहते हैं, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, इसको क्या कह देते हैं? हेज। इसे क्या कह देते हैं हम? हेज कह देते हैं, ये ध्यान रखना। जैसे घरों के सामने या किसी विशिष्ट स्थान की सुरक्षा के लिए हम आपके इसे हेज के रूप में देख लेते हैं, ये ध्यान रखना। ऐसी लताएं जो ऊपर नहीं चढ़ पाती और नीचे ही फैलती है तो उन्हें हम क्या कह देते हैं? आपके जैसे क्रीपर्स आपने कहा होगा, तो हम क्रीपर्स देख लेते हैं। वृक्षों को सीधी लाइन में सड़क के दोनों किनारों की ओर लगाने की व्यवस्था। देखिएगा जो ये रास्ता होता है, रास्ते के दोनों तरफ प्लांट्स को लगाने की जो व्यवस्था है उसे कहते हैं एवेन्यू। ये गार्डन एवेन्यू और हाईवे एवेन्यू दो रूपों में जाना जाता है। एक गार्डन एवेन्यू होता है और एक आपके हाईवे एवेन्यू होता है, ये ध्यान रखना आपको। तो यहां पर क्या है, वृक्षों को सीधे लाइन में सड़क के दोनों किनारों पर लगाने की एक विशिष्ट व्यवस्था है, इसे कहते हैं हेज। एक होता है हर्बेसियस बॉर्डर, जिसको कह सकते हैं पुष्पीय परिबंध, ठीक है, एक वर्ड पुष्पीय परिबंध, इसे हर्बेसियस बॉर्डर कहा जाता है। अगर हम हर्बेसियस बॉर्डर की बात करें तो हमें यह ध्यान रखना होगा कि हर्बेसियस बॉर्डर में आपको क्या देखने को मिलेगा। जहां कोई स्थान है हमारा, जहां कोई ऐसी जगह जैसे आपका कोई चौराहा है या कोई सड़क के पास में है, यहां पर वार्षिक जो फ्लावर्स होते हैं उनको छोटे से बड़े के क्रम में फूलों को क्या लगाया किया जाता है, सजाया जाता है, ये ध्यान रखना आपको इस प्रकार। तो वह क्या कहलाती है, हेज आप किसको कह सकते हैं, सॉरी वो कहलाती है आपके हर्बेसियस बॉर्डर। हेज आपके ये हो ही गई, ये ध्यान रखना आपको। आगे कुछ टर्म और आएंगे तो वहीं पर चर्चा करेंगे हम। अगला सवाल, तो देखिएगा, फल, सब्जियां और फूलों को एक निश्चित संयोजन में सजाने की जापानी कला क्या कहते हैं? What do the Japanese called arranging fruits, vegetables and flowers in a certain combination? Moribana, ikebana, ठीक है, मोरीमोनो और ओरिबाना। तो सबसे पहले हम इकेबाना, तो इकेबाना में हम देख लेते हैं कि फ्लावर्स को सजाने की एक जापानी कला है आपके इकेबाना। मोरीबाना, इसमें भी जैसे आपके क्या है, फूलों को हम देखते हैं कि सजाने की एक विशिष्ट कला है। लेकिन यहां पर देखो ओरिबाना, फूलदान में फूलदान, ठीक है, वो भी कैसा, कागज का, तो कागज के फूलदान में कागज के फूलों की सजाने की विशिष्ट कला, तो आप कह सकते हैं कागज के फूलों को सजाने की विशिष्ट कला, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। मोरीमोनो, इसमें फ्लावर आपके फ्रूट्स भी आ गए, वेजिटेबल्स भी आ गए और फूल भी आ गए, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो इसे कहा जाता है मोरी मोनो, तो ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो यहां पर क्या है, मोरी मोनो, तो ये फलों, सब्जियों व फूलों को एक निश्चित संयोजन में सजाने की जापानी कला है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अगला देखो, रॉयल गोल्ड निम्नलिखित में से किसकी एक उन्नत किस्म है? Royal gold is an improved variety of which of the following. इसको आप अच्छे से देख लेना है ना, तो ये आपको ध्यान होना चाहिए वैसे, ठीक है। तो ये तो आपका ये था, ये भी फ्लावर्स के सेंस में होता है, हिके भी आपके इसे फ्लावर्स के सेंस में ही है। यहां पर रॉयल गोल्ड निम्नलिखित में से किसकी एक किस्म है? देखिएगा अभी कुछ दिन पहले, शायद एक दो दिन पहले क्लास में क्वेश्चन भी चल रहा था कि रॉयल गोल्ड, रॉयल गोल्ड किसकी किस्म है, तो ठीक है, रॉयल गोल्ड और एक सुपरस्टार, आप सुपरस्टार भी इसी के साथ रख लो या ध्यान में रहेगा। देखिएगा रॉयल है और रॉयल भी कैसा गोल्ड है, ये ध्यान रखना, रॉयल भी कैसा गोल्ड, तो रॉयल गोल्ड और स्टार, स्टार भी कैसा सुपर स्टार, तो सुपर स्टार और रॉयल गोल्ड दोनों लग्जीरियस नाम है और दोनों पुष्पराज की वैरायटी है। गेंदे में नहीं है, कार्नेशन नहीं है, गुलदाउदी नहीं है, ग्लेडियोलस रोपाई से पूर्व घनकंदों को उपचारित किया जाना चाहिए। तो घनकंद कॉर्म इसका प्रोपोगेशन का मेथड है, ठीक है। घनकंद क्या है? प्रवर्धन का एक तरीका, प्रवर्धन की विधि, ठीक है। क्या है? प्रवर्धन। तो यहां पर before transplanting gladiolus tubers should be treated, तो फंजीसाइड से इसे ट्रीटेड किया जाता है, ठीक है, फंजीसाइड से। तो यहां पर बाविस्टीन, कार्बनडाजिम, कैराथेन और मेलाथियान। तो मेलाथियान तो छोड़ दीजिएगा। यहां पर अगर हम यहां पर देखें तो अच्छा फंजीसाइड के रूप में हम यहां पर इसमें बाविस्टीन का प्रयोग किया जाता है ग्लेडियोलस के अंतर्गत, इसको आपके फंगस से बचाने के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा फ्लावर फ्लोराइड की टॉक्सिसिटी का सूचक है? तो आपको पता है कि ग्लेडियोलस क्या है, इसका सूचक है फ्लोराइड का। आ जाओ फटाक से। उद्यान की किस शैली में प्राय एकरूपता पाई जाती है? Which style of garden uniformity usually found? देखिएगा एकरूपता या दर्पण का प्रतिबिंब भी देखते हैं हम, दर्पण का प्रतिबिंब, ठीक है। तो यह आपको औपचारिक शैली में दिखाई देता है, ये ध्यान रखना। औपचारिक शैली में प्रत्येक रास्ते 90 डिग्री पर कटते हैं। अपने लेफ्ट और राइट अगर देखेंगे तो आपके सेम फ्लावर सेम प्लांट्स आपको दिखाई देंगे। तो 20 का क्या है, राइट आंसर है, ये ध्यान रखना आपको। प्राकृतिकता का आभास अनौपचारिक में, कृत्रिम में। ये पौधों को पशुओं के आधार में त्रिआयामीय सजावटी के रूप में बदलने के लिए तैयार किया जाता है, जिसे क्या कहते हैं? पौधों को पशुओं के आकार में त्रिआयामी, थ्री डायमेंशनल। इसका मतलब क्या है कि जैसे कोई पौधा है, कोई आपके हर्ब्स, कोई झाड़ी है या कोई शर्ब्स है आपका है, किसी भी प्लांट को कोई विशिष्ट आकार देने की जो आपकी प्रक्रिया होती है या विशिष्ट जो क्रिया होती है वो क्या कहलाती है? Plants are prepared to transform into a three dimensional decorative form in the shape of animals called they say topiary, espalier, heading back और बोनसाई। तो बोनसाई जापानों की, जापानी बोनसाई जो है एक जापानी कला है, विकास इसका चीन में हुआ है ज्यादातर। और ये क्या है, किसी भी प्लांट्स को बोना रखने में विशिष्ट प्रकार की प्रक्रिया। तो पौधों को बोना बोनसाई में और सजाने की विशिष्ट कला टोपियरी, इसमें विशिष्ट रूप से फ्लावर्स को आपके सॉरी उसको सब्स को, हर्ब्स को या प्लांट्स को आपके जानवर का आकार दिया जाता है। तो ये आज की हमारी सेशन की क्लास थी, जिसको कह सकते हैं आपके एक विशिष्ट, जिसको कह सकते हैं करंट डाटा की utkarsh के ऐप में क्लास होने की वजह से आज की ये क्लास आपको प्रीमियर मिल रही है, लाइव नहीं है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो सभी विद्यार्थियों को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।